नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. जैसा कि हम सभी को अपने फैमिली के जो एक्सपेंसेस होते हैं उसको मैनेज करने के लिए किसी न किसी तरीके का हमें रोज़गार करना होता है, तो हम एज एन एम्प्लॉय होते हैं और जो हमें रोज़गार देता है वो हमारा एम्प्लॉयर होता है। इसी बीच बहुत बार ऐसा भी देखा गया है कि जो हमें रोज़गार देता है वो उस चीज़ का काफ़ी बेनिफिट उठाता है, या ऐसे इसको हम समझ लें कि वो बहुत हद तक टॉर्चर करता है, क्योंकि हम सभी को एक सर्टन अमाउंट पैसे कमाना होता है at the end of the month, ताकि अपने जो फैमिली का जो खर्च है उसको हम मैनेज कर सकें। तो इस इमोशनल चीज़ को पकड़ के जो हमारा एम्प्लॉयर होता है वो हमें बहुत हद तक टॉर्चर भी करता है। इन्हीं सबको देखते हुए रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ Australia ने एक नया नियम को इंट्रोड्यूस किया है, जिस नियम का नाम है right to disconnect. जब भी हम किसी सोसाइटी में या देश में रहते हैं तो वहाँ पे अगर कोई भी एक नियम आता है या मल्टीपल नियम आते हैं तो उसके अपने कुछ पॉजिटिव साइड्स होते हैं, कुछ अपने नेगेटिव साइड्स होते हैं। अगर आप मुझसे किसी भी चीज़ के बारे में अगर ओपिनियन मांगते हो तो मेरा जो देखने का नज़रिया होगा वो शायद आपसे अलग होगा, या ये डिपेंड करता है कि अब तक का जो मेरा एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं चीज़ों को डिस्क्राइब करूँ। वहीं पे अगर कोई और अगर सेम टॉपिक पे अगर आप उनसे कुछ पूछते हैं तो वो डिस्क्राइब करेंगे उस चीज़ को अपने हिसाब से। तो वैसे ही जो right to disconnect ये आता है नियम Australia में, मल्टीपल लोगों के अपने अपने ओपिनियन होते हैं। अगर मैं अपने आप को एज एन बिजनेसमैन देखूँ तो मैं यही सोचूंगा कि जो हम कि जो मेरे पास काम कर रहा मैं उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करूँ, यानी कि मोर देन हंड्रेड परसेंट। वहीं पे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, यानी कि आपके हमारे से जो लोग काम करते हैं, वो यही चाहते हैं कि वो जहाँ पे काम करे उनको एक अच्छा वर्किंग एनवायरनमेंट मिले, टाइमली उनको छुट्टी मिले, जो वर्किंग आवर रहे उसके बीच में गैप रहे, ताकि वो अपने आप को दोबारा से रिजुविनेट कर ले। तो कहने का मतलब है कि एक सेम चीज़ में जब मल्टीपल लोग आते हैं तो सबके अपने अपने इंटरेस्ट होते हैं। तो ये गवर्नमेंट और जो इंडस्ट्री लॉ वगैरह होता है ये उनको इंश्योर करना पड़ता है कि एक कॉमन मिनिमम ग्राउंड ढूंढा जाए जहां पे एम्प्लॉयर भी खुश रहें, जहां एम्प्लॉयज़ भी खुश रहें। इसी महीने के छब्बीस और सत्ताईस तारीख को, यानी कि मंडे और ट्यूसडे को Australia में इस नियम को इंट्रोड्यूस किया जाता है और इस नियम के बारे में बढ़ चढ़कर इसको सपोर्ट करते हैं वहाँ के प्रधानमंत्री Anthony Albanese, जिनका मोर और लेस कुछ ये कहना था कि अगर आप वर्किंग आवर के बाद अगर अपने आप एम्प्लॉयज़ को कांटेक्ट करते हैं तो इसका कुछ लमसम ये मतलब निकाला जाता है कि आप अपने एम्प्लॉयज़ को ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप उसको वर्क पे रखे हैं। लेकिन जब आप किसी भी अपने एम्प्लॉय को जब आप एक सर्टन आवर्स वर्किंग आवर्स के लिए जब आप उसको पेमेंट करते हैं तो आपको कोई भी हक नहीं बनता है कि आप उसको आउटसाइड वर्किंग आवर आप उसको कॉल करें, जो कि सुन के अपने आप में काफ़ी अच्छा लगता है। मेजॉरिटी ऑफ वेस्टर्न कंट्रीज़ में इस नियम या इस टाइप के नियम को इंट्रोड्यूस किया गया है, या तो इसके बारे में बढ़ चढ़ कर बातें की जा रही है, जहाँ पे ये भी फोकस किया जा रहा कि हम किसी भी तरीके से हमारा जो वर्क लाइफ बैलेंस है उसको हम मेंटेन करें और हमारे पास एक सर्टन टाइम रहे जिस टाइम को अपने फैमिली के साथ हम इन्वेस्ट करें। ये भी काफ़ी अच्छा एक आ, सोच है या विचार है, जहाँ पे अगर आप अगर आप मेजॉरिटी ऑफ टाइम अगर आप ऑफिस में गुजारते हैं तो कहीं ना कहीं आप फैमिली से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। और जब आपके बच्चे बड़े होते हैं तो ये बेहद ज़रूरी होता आपके लिए कि आप एक सही पेरेंटिंग उनको दे पाएँ। जहाँ तक बात किया जाए right to disconnect के बारे में, तो Australia ये पहला देश नहीं है जो इस टाइप के नियम को लेके आया। जो रिकॉर्ड्स कहते हैं इसके हिसाब से 2017 में France इस नियम को लेके आते हैं। लेकिन बहुत बार ऐसा भी होता है कि कुछ नियम को आप जब कागज़ों में बनाते हैं, जब आप उसको पास करते हैं, तो वो नियम एग्जैक्टली जब ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट होता है तो वो उस तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं होता है जिस तरीके से आपको उम्मीद था। कितनी बार ऐसा भी होता है कि कोई प्रोजेक्ट्स काफ़ी सेंसिटिव होता है और आपके पास इतना वक्त नहीं होता है कि आप 10 घंटा या 12 घंटा रुकें, तो वहाँ पे भी एक कह लें कि एक मैंडेटरी हो जाता है कि आप जो एम्प्लॉयज़ उस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं आप उनको कॉल करें या किसी भी तरीके से आप उनसे कांटेक्ट साधें और आप उस प्रोजेक्ट के बारे में उनसे आप ओपिनियन या जो भी जानकारी है आप उनसे लें। तो मोर और लेस जो Australia का right to disconnect ये नियम आया है, इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी दिए गए हैं जहाँ पे अगर जो एम्प्लॉयर है अगर वो अपने एम्प्लॉयज़ को रीजनेबल रीज़न से अगर वो कॉल करता है तो उस चीज़ को काफ़ी एक्सेप्टेबल तरीके से देखा गया और काफ़ी पॉजिटिव तरीके से देखा गया है। और साथ में अगर किसी भी तरीके से एम्प्लॉय को ये लगता है कि उसको जो कॉल किया जा रहा वो अनरीजनेबल है, तो वो ग्रीवांस डिपार्टमेंट या ऑफिसर के पास जा सकता है, जो कि वो डिपार्टमेंट रहेगा उसी कंपनी में कोई एक अलग ग्रुप रहेंगे जहाँ पे अगर एम्प्लॉय को किसी भी तरीके से अगर ये लगता है कि उसको जो कॉल किया गया या जो कॉन्टैक्ट साधा गया है वो अनरीजनेबल है, तो वो वहाँ पे जाके अपने कंप्लेन को रजिस्टर कर सकता है और उसके बाद वो जो ग्रीवांस ऑफिसर या जो डिपार्टमेंट है वो उस केस को देखेंगे, मॉनिटर करेंगे और उसके बाद वो अपना फैसला को सुनाएंगे। और साथ में अगर हम भारत के बारे में बात करें तो ये चीज़ पर्सनली मैंने भी ऑब्जर्व किया है कि वैसे लोगों का हक बहुत बढ़ चढ़कर मारा जाता है जो किसी भी तरीके से स्किल्ड नहीं होते हैं या ख़ास करके जो कस्बों साइड में काम करते, जो उनके कॉन्ट्रैक्टर्स वगैरह होते हैं, वो उनसे अधिक काम करा के उनसे कम पेमेंट, उनको कम पेमेंट करते हैं। और उसके बाद कोविड के आसपास या उसके बाद भी एक वर्क फ्रॉम होम का ट्रेंड चला था जहाँ पे ये कहा तो गया था कि आप घर से काम करेंगे, तो ये सुन के कुछ इस तरीके से लग रहा था जैसे कि अगर आप घर से काम करेंगे तो आपके पास काफ़ी अच्छा वक्त रहेगा जहाँ पे आप अपने मे बी हॉबीज़ को या मे बी आप वो करना चाहें जो बहुत दिनों से आप प्लान कर रहे थे। लेकिन वर्क फ्रॉम होम जब इंट्रोड्यूस होता है भारत में तो कुछ इस तरीके से देखा जाता है कि जहाँ पे कल को वर्किंग आवर 8 या 9 घंटे थे, वहीं आपका आज वर्किंग आवर 10 या 11 घंटे हो गया।
तो कहने का मतलब है कि कभी-कभी जो प्लान होता है वो कागज़ों पे काफ़ी अच्छा दिखता है। वहीं पे अगर बात किया जाए तो क्या right to disconnect जैसा कोई प्लान भारत में कभी इंट्रोड्यूस हुआ था संसद में? तो 2018 में जो सुप्रिया सुले उस वक्त जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहती हैं, वो एक प्राइवेट बिल को इंट्रोड्यूस करती है जहां पे वो कुछ मोर और लेस इसी तरीके से right to disconnect के बारे में वो बात करती है और कहती है कि जो एम्प्लॉयज़ है उनको तभी कांटेक्ट किया जाए जब रीजनेबल रहे और किसी भी तरीके से उनको आउटसाइड working hour contact ना किया जाए, क्योंकि कोई भी जो एम्प्लॉयर होते हैं वो आपको 24 घंटे के लिए पेड नहीं करते हैं। क्योंकि ये प्राइवेट मेंबर बिल कभी भी संसद में पेश नहीं हो पाया, इसके ऊपर में डिस्कशन नहीं हो पाया, तो इसीलिए इसका कोई खास इंपॉर्टेंस रह नहीं जाता है। लेकिन कहने का मतलब है कि इस आइडिया को भारत में इंट्रोड्यूस किया गया था। और साथ में अगर Australia के पर्सपेक्टिव से बात किया जाए तो जिस भी कंपनी में 15 या 15 से अधिक एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, इस नियम को 26 तारीख से यानी कि मंडे से इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। और जिस भी कंपनी में 15 या उससे कम लोग काम करते हैं वहाँ पे ये अगले दिन से यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त से इसको इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। जैसा कि एक्सपेक्टेड था, Australia के जो बिजनेसमैन हैं या जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स वगैरह में जो मेंबर हैं वो इस चीज़ को काफ़ी अच्छे तरीके से नहीं लेते हैं। उनका भी कुछ यही कहना होता है कि जब आप किसी भी चीज़ को नियम बना देते हैं तो जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनके पास वो हक मिल जाता है जहाँ पे आपके वो कॉल या मैसेजेस को डिनाई कर सकें। सो कहने का या जो समझने का मतलब आपके और हमारे लिए है वो ये है कि नियम बनाना अच्छी बात है, लेकिन बहुत सारे अलग-अलग चीज़ों को भी देखना ज़रूरी होता है। अगर आप ये सोचते हैं कि आपके देश में फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए तो आपको नियम तो बनाना ही पड़ेगा, लेकिन वो नियम ऐसा भी ना हो कि वो एम्प्लॉयज़ को काफ़ी मदद पहुंचाए या एम्प्लॉयर को काफ़ी मदद पहुंचाए। वैसे किसी भी नियम को बनाने से बचने चाहिए जहां पे किसी भी तरीके से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ना आए। ये Australia के लिए भी एप्लीकेबल है और ये, और ये भारत के लिए भी एप्लीकेबल है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.